नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल दोस्तों। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे dry mouth यानी मुंह सूखने की बीमारी के बारे में। दोस्तों, हमारे मुंह में सलाइवा पाया जाता है। अब ये सलाइवा काफ़ी फ़ायदेमंद होता है हमारे शरीर के लिए। कैसे? जो हमारा सलाइवा होता है वो हमें बाहरी संक्रमण यानी बैक्टीरिया, फंगाई का जो संक्रमण है उससे बचाने में मदद करता है, हमारे मुंह को क्लीन रखता है। या जो भी हम खाना खाते हैं, जब चबा चबा करके खाना खाते हैं तो वो सलाइवा उस खाने में मिलता है और जब वो पेट में जाता है तो उसे खाने को जल्दी पचाने का काम करता है। तो बहुत कारगर रहता है ये हमारे शरीर के लिए। लेकिन कुछ कारण से क्या होता है कि सलाइवा बनना कम हो जाता है और मुंह सूखने की स्थिति हमारी बन जाती है। अब इसके कारण क्या है? कारण काफ़ी सारे हैं। जैसे अगर आपकी किसी बीमारी की वजह से लंबे समय से दवाई चल रही हो, आपको कोई किडनी की बीमारी है, आपको कोई हार्ट की बीमारी है, आपकी कोई गदूद की समस्या है उसकी वजह से दवाई चल रही है, आपको अस्थमा की समस्या है उसकी वजह से दवाई चल रही है, कोई भी ऐसी बीमारी जो लंबे समय तक आपकी दवाई चल रही है तो dry mouth की समस्या हो सकती है। या फिर दूसरा कारण अगर हम देखें तो जो आपके सलाइवरी ग्लैंड हैं जिसमें से सलाइवा बनकर निकलती है, उसमें अगर किसी तरह की कमी आ जाए, सलाइवा बनना कम हो जाए तो भी मुंह सूखने की आपको समस्या हो सकती है। अगला कारण हो सकता है डिहाइड्रेशन। अगर आप पानी कम पीते हैं, पानी का इस्तेमाल कम करते हैं तो भी आपको dry mouth की समस्या हो सकती है। अगला कारण है, आप अगर ज़्यादा आपको पसीना आता है, आपको ज़्यादा पेशाब आता है तो पानी की कमी आपके शरीर से होती है, तो वो भी कारण बन सकती है dry mouth या मुंह सूखने के लिए। अगला कारण हो सकता है आपकी लाइफस्टाइल। अगर आप सिगरेट ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, तंबाकू खाते हैं या अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं, या फिर आप ज़्यादा कॉफ़ी पीते हैं, ज़्यादा चाय पीते हैं, हद से ज़्यादा, लिमिट से ज़्यादा, तो भी dry mouth यानी मुंह सूखने की समस्या आपको हो सकती है। अब इसके इफेक्ट आपको क्या देखने को मिल सकते हैं? आपके लिप्स जो हैं वो ड्राई हो जाएंगे, सूखे सूखे लगेंगे, जो उनका गुलाबी रंग है वो ख़त्म होता चला जाएगा। आपको माउथ अल्सर की समस्या हो जाएगी, मुंह में जगह जगह छाले होने शुरू हो जाएंगे। आपको हद से ज़्यादा प्यास लगेगी, बार बार आपने पानी पिया फिर ऐसा लगेगा कि प्यास लग रही है, मुंह सूख रहा है, प्यास बार बार आपको लगती रहेगी। मुंह से आपको दुर्गंध आनी शुरू हो जाएगी। बार बार आप ब्रश भी करते हैं, खाने के बाद कुल्ला भी करते हैं, लेकिन मुंह से बदबू आती रहती है। तो ये इफेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। बात करते हैं ट्रीटमेंट की, तो यहाँ दो तरह के ट्रीटमेंट मैं आपको बताने वाला हूँ। पहला Home Treatment, दूसरा Medical Treatment. तो पहला Home Treatment हम करेंगे क्योंकि ज़्यादातर लोग चाहते हैं कि घर में ही कोई ऐसी चीज़ मिल जाए जिससे हम उसका उपचार कर लें और हमें बाहर जाना ना पड़े। पहला उपचार घर का उपचार। आप पहले तो अवॉइड कीजिए ज़्यादा चाय या ज़्यादा कॉफ़ी अगर आप पीते हैं उसे अवॉइड कीजिए। सिगरेट, तंबाकू का इस्तेमाल करते हैं, अल्कोहल का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, लिमिट में आप कर सकते हैं, ज़्यादा करते हैं ये दिक्कत होगी तो उसको आप ज़्यादा इस्तेमाल ना करें।
घर में फिर आप मुनक्का या किशमिश का इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी आपको लगे मुंह सूखने वाला है, तीन चार मुनक्का या तीन चार किशमिश मुंह में डाल करके आप उसे चबाइए, तुरंत तुरंत के तुरंत वो समस्या आपकी वहां पर ही ख़त्म हो जाएगी। या फिर आप च्युइंगम भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप सफ़र में जा रहे हैं, मुंह सूखने की स्थिति है, आप च्युइंगम इस्तेमाल कीजिए, लार बनती रहेगी, मुंह नहीं सूखेगा, ड्राइनेस की समस्या नहीं होगी। अब बात करते हैं Medical Treatment क्या है। तो आप माउथ वॉश इस्तेमाल कर सकते हैं, जाइलिटोल माउथ वॉश आता है, उससे आप कुल्ला कर सकते हैं, थोड़ी देर मुंह में रख करके उसे कुल्ला करते रहें, उससे भी ड्राइनेस की समस्या आपको नहीं होती है। या फिर एक टैबलेट आती है जीरोस्टोम के नाम से, इसको आपको सुबह शाम की गोली खानी होती है और इसे आप बीस से पच्चीस दिन आप खा सकते हैं, फिर इसे बंद कर दें तो जो आपको सलाइवा नहीं बन पा रहा है, सलाइवरी ग्लैंड जो आपके वीक हो गए हैं, डैमेज हो गए हैं, वो रिपेयर हो जाते हैं और वो काम करना शुरू कर देते हैं, तो सलाइवा फिर से बनता है और आपको मुंह सूखने की समस्या, ड्राइनेस की समस्या नहीं होती है। उम्मीद है ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर कोई क्वेश्चन आप पूछना चाहते हैं आप मैसेज कर सकते हैं। वीडियो पर नए हैं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि ढेर सारी ऐसी ही वीडियोस आपके सामने आती रहें। धन्यवाद, नमस्कार।